हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का shivomclasses के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। अगर आपको अपनी क्लास के notes, videos, model paper, NCERT solutions कुछ भी अगर चाहिए हो और वो भी बिल्कुल फ्री के अंदर, तो अभी प्ले स्टोर पे जाइए और shivomclasses नाम से हमारी जो ऐप है वो इंस्टॉल कर लीजिए। या फिर आप क्या कर सकते हैं, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, आप इस पर हमारे को व्हाट्सअप पे मैसेज कर सकते हो। हम आपके व्हाट्सअप पर भी आपके जो नोट्स वगैरह हैं वो भेज देंगे और वो भी बिल्कुल फ्री के अंदर। अब अपना जो नेक्स्ट मुहावरा है वो देखते हैं। नेक्स्ट मुहावरा है काल कवल होई, या फिर और कैसे पूछा जा सकता है, काल का ग्रास होना। ग्रास का मतलब होता है निवाला, जैसे रोटी का निवाला होता है ना, वैसे। तो इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है मारा जाना। अब सर इसका वाक्य में प्रयोग कैसे कर सकते हैं? काल का ग्रास होना यानी कि मारा जाना, या फिर काल कवल होई का अर्थ क्या होता है? मारा जाना। अब इसका वाक्य में प्रयोग कैसे कर सकते हैं वो देखिए। नेपाल के अंदर मान लेते हैं कि भाई भूकंप आया था जिसके अंदर हजारों लोगों की जान गई थी। अब वो जो हजारों लोग हैं उनके लिए हम क्या बोल सकते हैं कि वो जो है वो काल का ग्रास बन गए थे या फिर काल कवल हुई हो गए थे, काल कवल हो गए थे। तो हम इसका कैसे लिख सकते हैं? नेपाल में आए भूकंप से हजारों लोग क्षण भर में काल कवलित हो गए थे। काल कवलित हो गए थे मतलब मारे गए थे। यहाँ पे देखिए काल कवलित, तो काल कवलित होने का मतलब क्या है? मारा जाना। तो नेपाल के अंदर जो भूकंप आया था उसके अंदर हजारों लोग क्षण भर में काल कवलित हो गए थे। तो इस प्रकार से हम इसका वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ, तब तक आप बने रहिए shivomclasses के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के साथ।